C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए सुनते हैं। नवाए उर्दू भाग एक का चौथा सबक। स्वालेहा आबिद हुसैन।
सफ़ा नंबर उनतालीस। तारुफ़ मुसन्निफ़। स्वालेहा आबिद हुसैन 1913 ईस्वी से 1988 ईस्वी तक। स्वालेहा आबिद हुसैन का असली नाम मुश्ताक फ़ातिमा था। वो ख्वाजा ग़ुलाम सक़लैन की साहबज़ादी और डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन की बीवी थीं। वो ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के ख़ानदान में पानीपत में पैदा हुईं। लिखने पढ़ने का शौक़ उन्हें बचपन ही से था। मशहूर मुसन्निफ़, फ़लसफ़ी और माहिर तालीम डॉक्टर आबिद हुसैन से शादी के बाद उनके तसनीफ़ व तालीफ़ के शौक़ में मज़ीद इज़ाफ़ा हुआ। लेकिन उनकी बुनियादी हैसियत नावल नवीस और अफसाना निगार की है। स्वालेहा आबिद हुसैन अपने कलम के ज़रिए तहरीक आज़ादी में शरीक रहीं। उन्होंने अपने नावलों, अफसानों और ड्रामों के ज़रिए इंसानी और तहज़ीबी कदरों को आम किया और औरतों के मसाइल और समाजी खराबियों की इस्लाह की तरफ़ तवज्जो दिलाई। हुकूमत हिंद ने उनको पद्मश्री का एज़ाज़ अता किया। कई सूबाई अकादमियों ने भी उन्हें इनाम दिए। उनके नावलों में अज़रा, आतिश खामोश, क़तरे से गहरे होने तक, यादों के चिराग और अपनी अपनी सलीब ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। अफसानों के चार मजमुए भी शाया हुए। सफ़ा नंबर चालीस, मगर वो टूट गई। मुसन्निफ़ स्वालेहा आबिद हुसैन।
दूर किसी घंटे ने दो बजाए। उसके वसी बेडरूम के हाथी दांत के लैंप में नीला जेरो बल्ब रोशन था, जिसकी ठंडी रोशनी में हर चीज़ बेजान सी नज़र आ रही थी। सिंगार मेज पर सजी हुई सैकड़ों शीशियाँ, बोतलें, ब्रश वगैरह वगैरह। डबल बेड का कीमती बिस्तर और नीला नाइट कॉन, छत पर लटका छोटा सा बलवरी झाड़, हर चीज़ उसका मुँह चढ़ा रही थी।
बराबर के कमरे में बच्चे अपनी आया के साथ आराम कर रहे थे। दूसरे नौकर अपने अपने क्वार्टर में महवे ख्वाब होंगे। हाँ, सिर्फ़ उसकी आँखों से नींद गायब थी। दो बज चुके, ना वो आए, ना नींद आई। जिस तरह वो रूठे रूठे हैं, उसी तरह नींद भी रूठ गई है। वो डबल बेड के दूसरे हिस्से पर लोट लगाकर आ गई और उनके तकिए पर सर रख दिया। आँखों में आंसुओं का एक सैलाब सा उमड़ आया, जो उसके गालों पर लुढ़कते, कनपटियों पर से फैलते नर्म तकिए में जज्ब होते रहे। सामने दीवार पर उन दोनों की कद्दे आदम रंगीन तस्वीर आवेजा थी। उनकी शादी की तस्वीर। उसके चेहरे पर शर्मीली और मसरूर मुस्कुराहट है और उनकी आँखों में इश्तियाक है, शरारत है और तजस्सुस भी। शादी शादी शादी। शादी या बर्बादी? कितनी बर्बादियाँ उसने अपने चारों तरफ़ देखी थीं। माँ की ज़िंदगी, भाभी का अंजाम, उसकी प्यारी सहेली मनोरमा की खुदकुशी, उसकी टीचर की तन्हा उदास ज़िंदगी। दो चार नहीं, बीसियों नाकाम शादियों को उसने देखा था।
ये शादी बर्बादी क्यों बन जाती है? औरतें तो मर्दों ही को इल्ज़ाम देती हैं, मगर क्या उनका कसूर कुछ नहीं होता? क्या ये हकीकत नहीं कि शादीशुदा ज़िंदगी को कामयाब और मसरूर बनाना औरत का काम है? निभाने की ज़िम्मेदारी मर्द से ज़्यादा औरत पर आती है, अगर वो चाहे तो। अगर वो चाहे तो क्या निभा नहीं हो सकता?
उसने अगर कभी शादी की तो
नहीं नहीं नहीं।
वो लरज उठती। जाने क्या अंजाम हो। वो अभी शादी नहीं करेगी। एमए करने के बाद फिर फिर सोचेगी। लेकिन इधर उधर की जिंदगियाँ देखकर वो बहुत ज़्यादा हसास बल्कि शक्की हो गई थी। क्या हर्ज है अगर वो शादी ना करे और तालीम पाए, डिग्रियाँ ले, अच्छी सी नौकरी करे, अपना घर बनाए।
सफ़ा नंबर इकतालीस। मगर ये नाकाम जिंदगियाँ, ये जुदाइयाँ, ये तलाक़ें, इसमें मर्द से ज़्यादा औरत का कसूर है शायद। वो चाहे तो वो सहारना सीखे, घर बनाना या बिगाड़ना औरत के हाथ में है। भाभी का मिजाज खुदा की पनाह, बाजी की खुददारी और आन बान, हम्म, शौहर से मुकाबले। मनोरमा हद से ज़्यादा हसास न होती और इतनी बेजुबान तो तो शायद खुदकुशी की नौबत ही ना आती।
अम्मा इस रिश्ते के खिलाफ थीं। खानदान और बाजी को उम्र पर एतराज़ था और भाई साहब खुल्लम खुल्ला कहते थे कि मिजाज का बहुत तेज है। अलबत्ता अब्बा मियाँ कहते, <laughs> अरे भाई ज़हीन है, आला तालीम याफ्ता है, इतनी पोजीशन है, दर्जा ओहदा क्या ना था उनके पास। और फिर ये मिसकान खामखा लोग मुखालफत करते हैं। पंद्रह सत्रह बरस का फ़र्क है तो क्या हुआ? अरे भाई मर्द की उम्र में फ़र्क होना ही चाहिए। लड़की जल्दी मैच्योर हो जाती है। मिजाज सभी मर्दों का तेज होता है। औरत अगर मिजाज शिनास हो तो। अम्मा, बाजी, भाभी, मनोरमा, शांति, इन सब की जिंदगियाँ उसकी नज़र में हैं। सबकी कमजोरियाँ भी वो जानती है। उसका अज़्म था कि वो उनका दिल जीतेगी। इसके लिए नागुजीर बन जाएगी। उसके मिजाज को सहारेगी। उसे खुश रखेगी।
मैं निबाह करना जानती हूँ और निबाह करके दिखाऊँगी।
और सबको हथियार डालने पड़े। वो उनकी बन गई। एक के बाद दूसरी बेटी हुई तो उस रोशन ख्याल, आला तालीम याफ्ता मर्द के चेहरे पर नागवारी के बल पड़ गए, जैसे ये उसके इख्तियार की बात थी। बच्चियों ने जाना ही नहीं कि बाप की मोहब्बत किस चिड़िया का नाम है। खालाएँ, फुपियाँ, मोहल्ले पड़ोस वाले जिन बच्चों के भोले चेहरों और प्यारी बातों पर जान देते, मामू, चचा जिनसे इतनी मोहब्बत करते, वो डैडी की सूरत को तरसती रहीं और माँ की मोहब्बत से महरूम।
सफ़ा नंबर बयालीस।
मगर उसे तो निबाह करना था। इसके लिए उसने वो सहा, वो सहा जिसका एतराफ वो खुद अपनी जात से भी करना नहीं चाहती थी।
सारा खानदान ये समझता था कि शौहर उसे बेहद चाहता है। आँख से ओझल नहीं होने देता। हज़ारों में खेलती है। हर ज़रूरत और ख्वाहिश पूरी होती है। हर ऐशो आराम मयस्सर है। ऐसी खुशकिस्मत लड़कियाँ कम होती हैं। खुशकिस्मत। हाँ, उसने सबको यही एहसास दिलाया था। वो जलते दाग, वो टपकते जख्म, वो मजरूह खुददारी, अपनायत का वो मजबूर एहसास किसने देखा? कौन देख सकता था जिसको वो पंद्रह साल से सहार रही थी? उसकी आँखों से जलते आंसुओं की बारिश हो रही थी। उसने इस साली खानदान, तालीम याफ्ता, खुद मुख्तार लड़की ने क्या क्या नहीं सहा। रात रात भर टांगे दबाई, दिन भर खाने पकाए और अपने हाथ से खिलाए। जब शोशो पैदा हुआ तो कुछ अरसे मजाजी खुदा ने बेटे की माँ बन जाने के बाद उसका ख्याल किया। वो कद्र और इज़्ज़त जो कुछ अरसे बाद फिर खाक में मिल गई। चार बजे की आवाज़ पर वो चौंक पड़ी। खिड़की में से चाँद की किरणें शीशे पर धुंधला सी गई थीं। वो अब तक नहीं आया। और अब ये कौन सी नई बात है? कब से ये आग सीने में भड़क रही है और वो इन शोलों को बुझाने और दबाने की जद्दोजहद में लगी हुई है।
हम्म। चंद दिनों के लिए भैया के पास चली जाऊँ?
हाँ, जाओ ना। तुम्हें किसी से मोहब्बत ही नहीं है। पहली बार उसने ये जुमला सुना तो हैरान रह गई। मुँह से निकला,
क्या सचमुच चली जाऊँ?
और क्या स्टाम्प पर लिख कर दूँ?
और तुम मेरे बगैर?
मैं खूब रह लूँगा तुम्हारे बगैर। तुम्हारी लड़की इतनी बड़ी हो चुकी है। उसको मोहब्बत दो। दूसरे बच्चों को संभालो। मेरा पीछा छोड़ो।
क्या?
वो गुमसुम हैरान उसका मुँह तकती रही। वो ऐसा बेनियाज, बेताल्लुक बैठा रहा जैसे कोई बात ही ना हो। दूर कहीं से मुअज़्ज़िन की आवाज़ बुलंद हुई। उसने बैठकर सर ढक लिया। खिड़की में से फटती पौ की हल्की दूधिया रोशनी पर उसकी नज़रें जम गईं। उषा, उसकी ज़िंदगी में अब उषा की कोई किरण चमकेगी क्या?
वो लड़की उससे ज़्यादा हँसी नहीं हो सकती। कल उसने उनसे साफ़ साफ़ बात करने का तहिया कर लिया था। लेकिन एक जुमला सुनकर ही उन्होंने उसकी बात काट दी थी। तुमने जो सुना सब ठीक है,
क्या?
मगर तुम कौन होती हो ऐतराज करने वाली? वो तो मेरी जान के साथ है, तुम चाहो तो छोड़ सकती हो।
नहीं, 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 आप मुझे नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे आप मुझे, नहीं। अरे आपके बच्चे हैं, बेटियाँ हैं, बेटा है आपका। नहीं,
तुम्हें पैसे की कोई कमी ना होगी, जितना चाहोगी मिलेगा।
नहीं, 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 मुझे पैसे की नहीं, आपकी ज़रूरत है। बच्चों को बाप की ज़रूरत है।
हम्म, अब बके जा, मैं तो जा रहा हूँ।
आप ऐसा नहीं कर सकते। आप मुझे नहीं छोड़ के जा सकते। नहीं, नहीं छोड़ सकते आप मुझे।
अब सूरज निकल आया था। आयाएँ बच्चों को तैयार कर रही थीं। नंद की आवाज़ गूंज रही थी। उसकी मुलाजमा दो बार नाश्ते का तकाजा करने आ चुकी थी। मगर वो उसी तरह नाइट गाउन में मसहरी पर बैठी थी और सोचे जा रही थी।
सफ़ा तैंतालीस।
नहीं, नहीं, ये शादी टूट नहीं सकती। मैं मैं सब सहारूँगी, सब कुछ झेलूँगी, मगर उसे छोड़ूँगी नहीं। औरत की ज़िंदगी में सख्त वक्त भी आते हैं। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों वो पछताएँगे। और वो लड़की, वो लड़की खुद उन्हें छोड़ देगी। मेरी जगह कौन ले सकता है? कौन ले सकता है मेरी जगह? नहीं, नहीं टूटेगी ये शादी। मैं नहीं तोड़ सकती इस शादी को।
बेगम साहब, आपके नाम का खत है।
मुलाजिमा ने एक बड़ा सा लिफाफा उसके कांपते हाथों में दे दिया।
हाँ, हाँ, जाने क्या है?
उसका दिल लरस रहा था। बड़ी देर बाद उसने लिफाफा चाक किया।
तो वो टूट गई।
तलाकनामा उसके हाथ से फर्श पर गिर पड़ा था और वो फटी-फटी आँखों से दीवार को तके जा रही थी और एक जुमला बड़बड़ाती जाती थी।
मगर वो टूट गई, टूट गई, टूट गई, टूट गई, टूट गई, टूट गई, टूट गई। सफ़ा नंबर चवालीस। मश्क। लफ्ज़ मानी। मुंजमद।
जमा हुआ, ठहरा हुआ,
नाला।
बेजार,
हरासा।
डरा हुआ,
ओझल।
नज़रों से छिपा हुआ,
हिस्टेरिक अंदाज।
चीखना, चिल्लाना, रोना। हिस्टीरिया एक बीमारी होती है जिसमें इंसान का ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ जाता है और वो मुख्तलिफ़ तरह की हरकतें करने लगता है।
खुददारी।
अपनी इज़्ज़त का पास।
सफ़ा नंबर पैंतालीस। गौर करने की बात।
इस कहानी के दो रुख हैं। इस कहानी में जहाँ लड़कियों पर मजालिम की दास्तान बयान की गई है, वहीं गैर जिम्मेदार मर्दों पर तंज भी किया गया है।
ये कहानी हमारे माशरे की उन ख़वातीन की तस्वीर कशी करती है जो आए दिन ऐसे हालात से मुकाबला करती हैं, जैसा कि इस कहानी में दिखाया गया है कि शौहर के बुरे बर्ताव के बावजूद बीवी किसी न किसी तरह ख्वाह वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त या अपने बच्चों की खातिर निभाने की कोशिश करती है।
स्वाले आबिद हुसैन की ये कहानी जिस जमाने में लिखी गई, उस वक्त की तालीम याफ्ता लड़कियाँ जुल्म सहने के बावजूद खामोश रहती थीं। लेकिन आज की औरत बेदार हो चुकी है। वो शौहर के इस घिनावने अमल के बाद खामोश नहीं बैठती। उसको सदमा तो ज़रूर पहुँचता है, लेकिन उसके बाद उसके अंदर एक नया अज़्म पैदा होता है।
सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
मुसन्निफ़ा ने भाभी, बाजी और मनोरमा की शादियों की नाकामी के क्या असबाब बताए हैं?
सवाल नंबर दो,
अफसाने की हीरोइन को पूरा खानदान खुशकिस्मत क्यों समझता था?
सवाल नंबर तीन,
अफसाने की हीरोइन हर तरह के हालात से निबाह करके क्या साबित करना चाहती थी?
सवाल नंबर चार।
इस अफसाने का हीरो तालीम याफ्ता होने के बावजूद लड़कियों के पैदा होने पर बीवी से नाराज़ क्यों था?
सफ़ा नंबर छियालीस। अमली काम।
मुंदरजा ज़ील मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। फटी फटी आँखों से तकना, खाक में मिलना, आँख से ओझल होना, हज़ारों में खेलना।
अफसाने में एक जगह मिजाज शनास लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसमें शनास लाहिका है। आप इस लाहिक़े का इस्तेमाल करके तीन अल्फाज लिखिए।
इस अफसाने में इस्तेमाल होने वाले पाँच अंग्रेज़ी अल्फाज लिखिए।
इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का चौथा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक पाँच आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.